राजस्थान के अलवर में 300 साल पुराने मंदिर को तोड़े जाने को लेकर विरोध प्रदर्शन तेज होता जा रहा है और इसको लेकर काफी गुस्सा देखा जा रहा है और आज भारतिय जनता पार्टी ने इसके खिलाफ अक्रोस रैली निकाली है और इस विरोध प्रदर्शन में बड़ी संख्या में हिंदू संगठन और संत समाज के लोग सामिल हुए हैं वहीं प्रदर्शन के दोरान जैश्री राम के नारे लगाई जा रहे हैं गौरतलभे की 17 अपरील को अलवर में 300 साल पुराना मंदिर गिरा दिया गया था इसके बाद से लगातार बीजेपी विरोध प्रदर्शन कर रही है वहीं असोक गहलोध सरकार ने राजगड के नगरपाली का अध्यक्ष समेत तीन लोगों को सस्पेंड कर दिया है पतादे की अलवर के राजगड में मंदिर पर भुल्डोजर चलाने के मामले में तीन बड़े लोगों पर गाजगिरी है और राजस्थान की असोक गहलोध सरकार ने बड़ा एक्षन लिया है और राजगड नगरपाली का अध्यक्ष 37 दुहारिया को सस्पेंड कर दिया है साथी राजगड नगरपालीका के अधिसासी अधिकारी बनवारी लाल मीना को भी सस्पेंड कर दिया है इसके अलावा SDM केसव कुमार मीना को भी सस्पेंड कर दिया है देश और दुनिया की ताज़ा खबरों के लिए कुब्रा पोस्ट हिंदी को सब्सक्राइब करें और अलर्ट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हाँ दोस्तों साथ ही हमारे विडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिए